कुछ टाइम पहले जब मैंने एक वीडियो किया था इस चीज़ को लेकर, बच्चे के गर्भनाल से रिलेटेड ढेर सारे कमेंट्स आए थे, baby किक्स भी साथ में कहीं ना कहीं इंक्लूड की जा रही थी। हे गाइज, एक ऐसी क्वेरीज आप सबकी मेरे पास आई है जिसमें कहीं ना कहीं कुछ महिलाएं डाउट में होती है। कई बार बच्चे की baby किक्स आती है, फिर भी हम कैसे पता लगा सकते हैं कि जो बच्चे ने गले में गर्भनाल लगा लिया है। बच्चे गले के अंदर वन राउंड गर्भनाल लगाते हैं, कुछ बच्चे टू राउंड, कुछ बच्चे थ्री राउंड, कुछ बच्चे फोर राउंड, या ऐसी भी चीज़ें देखी जाती है कि मल्टीपल राउंड गले में गर्भनाल से पैक करना बच्चों का, ये कितना खतरनाक हो सकता है। क्या ये माँ की कुछ ऐसी गलतियाँ होती हैं जिस वजह से बच्चे गले में गर्भनाल लगाते हैं? तो चलिए डिटेल में इस वीडियो में जानेंगे। मैं अपनी प्रेगनेंसी के दौरान इस चीज़ को मैंने कैसे महसूस किया, मैंने इन चीज़ों को कैसे ठीक किया कि बच्चे के गले में गर्भनाल ना लगे, उन सावधानियों के ऊपर मैं बात करूंगी। और ख़ासकर क्या ये बात सच है कि अगर किसी के बच्चे के गले में गर्भनाल लग जाती है तो नॉर्मल डिलीवरी वहाँ पॉसिबल नहीं होती है, बच्चे का ड्यू डेट जो होता है, बच्चे का बर्थ लेट हो जाता है या पहले हो जाता है। बहुत सारी मिथ और फैक्ट जुड़ी हुई हैं बच्चे के गर्भनाल से रिलेटेड। चलिए लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा, क्लियर कट जानकारी मिलेगी। मैं आप सबके साथ श्वेता और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है प्राइम मॉम चैनल में। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। चलिए यहाँ बात करते हैं। सबसे पहले बच्चों की हलचल पूरी प्रेगनेंसी सभी महिलाओं को आती है। एक दिन के अंदर बच्चे तीन से चार बार मिनिमम हलचल करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बार पंद्रह से बीस बार भी ट्वेंटी फोर आवर का अगर आप एक साइकिल लेंगी तो उसमें पंद्रह से बीस बार आसानी से baby किक्स आ जाती है। अब एक क्वेश्चन अराइज होता है कि ऐसी कौन सी सिचुएशन होती है कि बच्चे गले में गर्भनाल लगा लेते हैं। बच्चे गले में गर्भनाल जो है वो खुद की एक्टिविटी के कारण लगाते हैं, जैसे कि माँ के पेट में लेफ़्ट टू राइट जाना, फिर राइट से लेफ़्ट, या दो बार लेफ़्ट चले गए, एक बार राइट गए, एक बार अप चले गए, डाउन चले गए, मतलब कि अलग अलग movement को दिखाना। खासकर बात किया जाए कॉर्ड की, गर्भनाल की, ये चीज़ें देखी जाती है। कुछ बच्चों के जो गर्भनाल होते हैं वो छोटे होते हैं, कुछ बच्चों के गर्भनाल बहुत बड़े होते हैं। बहुत बड़े कहने का सेंस मतलब कि आप कुछ ही मीटर की लंबाई में बहुत फ़र्क होता है। अगर बात करें मेडिकल साइंस ऐसा बताते हैं कि जिन बच्चों की गर्भनाल ज़्यादा लंबी हो जाती है तो खासकर बात करते हैं वो गर्भनाल ज़्यादा सही होती है, बच्चे बच्चों के हेल्थ के लिए बेहतर माना जाता है। जिन बच्चों का गर्भनाल छोटा होता है वो भी ठीक है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें भी। लेकिन होती है ना कंपैरिजन में कौन सा बेस्ट है, जिनके गर्भनाल बड़े होते हैं वो बेस्ट होते हैं, मेडिकल साइंस ने ऐसा कुछ बताया है। अब अगेन बात करते हैं कि जो गर्भनाल है वो माँ ऐसी कौन सी गलतियाँ करती है कि बच्चे गले में गर्भनाल लगाते हैं, ऐसा क्वेश्चन आता है। देखिए हालांकि बच्चों से रिलेटेड कोई भी समस्या हो ना, सभी माँ को दोषी मानते हैं, लेकिन इसमें माँ का कोई भी रोल नहीं है। बच्चा अपने हिसाब से एक्टिविटी कर रहा था, जिस वजह से जो है वो उसके गले में गर्भनाल लिपट गई। अब ये गर्भनाल निकलेगी कैसे? देखिए, गर्भनाल तो तभी निकलेगी जब बच्चा खुद निकालेगा। एक बार हाईलाइट करेंगे इस पॉइंट के ऊपर कि क्या नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल नहीं है। देखिए, अगर बच्चा गले में सिंगल राउंड लगाया है गर्भनाल इस तरीके से, तो वो नॉर्मल डिलीवरी हो जाती है, लेकिन दो या तीन राउंड लगाया है तो इसमें डॉक्टर रिस्क नहीं लेते हैं। अब आप एक चीज़ पूछेंगे कि पुराने ज़माने में तो जब सिजेरियन डिलीवरी नहीं होती थी तब भी बच्चे गले में गर्भनाल लगाते थे, तब कैसे डिलीवरी कराई जाती थी? तो एक चीज़ मैं याद दिला दूं कि पुराने ज़माने के समय में जब भी डिलीवरी कराई जाती थी, बहुत सारे ऐसे केसेस होते थे, बच्चे की डेथ हो गई या माँ की डेथ हो गई। लेकिन आप आज के टाइम में देखिए, मेडिकल साइंस इतना आगे जा चुकी है कि बच्चे को भी सुरक्षित बचाया जाता है, माँ को भी बचाया जाता है, हर हाल में, हर कंडीशन में। शायद ही एक दो ऐसी जगह हो जहाँ पे चूक हो जाए इन चीज़ों से रिलेटेड, गर्भनाल की खासकर मैं बात कर रही हूँ, नहीं तो प्रेगनेंसी के अंदर तो बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, हर चीज़ों के लिए अलग-अलग बातें होती हैं। I think इस वीडियो के अंदर मैंने ये पॉइंट आपका क्लियर कर दिया। और भी कुछ पूछना है, कुछ जानना चाहती है तो मुझे नीचे आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching guys, मिलती हूँ कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक care.